Hello friends, I welcome you all in my YouTube channel Sunshine Shorthand. जैसा कि आप लोग को पता है कि UP Civil Court की तरफ से stenographer hindi और stenographer इंग्लिश की पोस्ट निकली हुई थी। टोटल 1186 पोस्ट हैं। तो उसकी आज Last Date है 13 नवंबर। और अभी मैं आपको ये प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ कि अभी तक इसमें कितने फॉर्म डाले जा चुके हैं और एक सीट पे इस पे कितना कंपटीशन है। तो मैं आपको दिखाता हूँ अपना रजिस्ट्रेशन नंबर। देखिए, अभी मेल आया हुआ है Allahabad High Court एनटीए के साइड से 13 नवंबर 2022 शाम को पाँच बज के तिरपन, मतलब कि छः बजे मान लीजिए, छः बजे तक का ये डेटा है कि टोटल फॉर्म 36,189 भरे गए हैं stenographer पोस्ट के लिए। STENOGRAPHER GRADE-3 की जो पोस्ट है, हिंदी और इंग्लिश दोनों को मिला के टोटल 36,189 फॉर्म फिल किए जा चुके हैं। मतलब इतने रजिस्ट्रेशन हुए हैं। ये ज़रूरी नहीं कि इतने ही फॉर्म भरे गए हों, कुछ लोग जैसे पेमेंट नहीं किए होंगे तो उनका रिजेक्ट हो जाएगा, फिर कुछ और डिस्क्रिपेंसीज होगी किसी में तो वो रिजेक्ट हो जाएंगे वो फॉर्म्स। तो मान लीजिए फिर भी 36,000, अगर हम इसको 36,000 भी अगर मान लेते हैं तो एक सीट पे कितना कंपटीशन है ये मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए, जैसा कि 36,189 को अगर डिवाइड करेंगे, 1186 पोस्ट हैं टोटल STENOGRAPHER GRADE-3 की, तो एक पोस्ट पे लगभग 30, अ, कैंडिडेट्स का वो निकल के आ रहा है कंपटीशन। तो ये आप मान के चलिए कि एक पोस्ट पे 30 लोगों का कंपटीशन है। ये अभी मतलब रियल डाटा नहीं है, ये अभी इसमें कुछ जैसे 36,000 हैं तो ये बहुत सारे फॉर्म अभी ऐसे भी होंगे जो रिजेक्ट हो जाएंगे, या कुछ लोग पेमेंट नहीं किए होंगे तो इस वजह से रिजेक्ट हो जाएंगे। मतलब बहुत सारे रीजंस होते हैं। तो फिर भी मान लीजिए कि कंपटीशन इसमें तो बहुत कम है अगर देखा जाए उस हिसाब से तो। और जैसे SSC stenographer वगैरह में तो बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, एक सीट पे 250 से ज़्यादा लोग हैं, और इसमें तो ठीक ठाक ही है। अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोग को शॉर्ट हैंड डिक्टेशन चाहिए, मतलब इससे रिलेटेड Allahabad High Court से रिलेटेड जो भी स्किल टेस्ट के लिए, तो आप कमेंट करके बताइएगा। और हमारा Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, उसमें आप डिस्कशन कर सकते हैं Allahabad High Court से रिलेटेड जो भी आएंगी वैकेंसी या फिर कब एग्ज़ाम होगा, ये सब रिलेटेड। और अगर आपको इस टाइप की और वीडियो चाहिए तो प्लीज़, अ, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you.
क्या चाहिए बदले में हमें? बस एक प्यारा सा लाइक, तो इस वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर दो यार। सब्सक्राइब यार, सभी की मांगे मैं पूरी करता हूँ, मेरी एक ही तो मांग रहती है कि सब्सक्राइब कर दो चैनल को, और जिन्होंने नहीं किया है कर दो यार, हाथ जोड़ के विनती है।